Hello friends, good morning, welcome to my channel TeCh_WorLD। तो फ्रेंड्स आज हम देखते हैं कि mouse hover functionality को कैसे इंप्लीमेंट करते हैं हम लोग अपने selenium automation script के थ्रू। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए शुरू करते हैं। ये मेरा प्रोग्राम है जिसके थ्रू अपन देखेंगे कि mouse hover functionality को कैसे इंप्लीमेंट करते हैं। ठीक है, उससे पहले मैं आपको बता दूं कि mouse hover functionality होती क्या है। तो ये मेरा एक डेमो वेब पेज है। ठीक है, ये वेब पेज है। तो mouse hover functionality friends actually होती क्या है, सपोज करो मेरा ये बटन है। ठीक है, जैसे मैं यहाँ पे अपना माउस लेकर आ रहा हूँ, कर्सर लेके आ रहा हूँ, तो ये क्या है, उसका जो भी कलर है, ठीक है, वो चेंज हो रहा है। तो इसको, इस फंक्शनलिटी को हम लोग बोलते हैं माउस होवरिंग फंक्शनलिटी। ठीक है, तो इसी को हम लोग इम्प्लीमेंट करेंगे अपने java स्क्रिप्ट के थ्रू। ओके फ्रेंड, तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक क्लास बनाई है इंप्लीमेंट mouse hover functionality, जिसमें मैंने एक मेन मेथड को इंक्लूड किया है। उसके बाद मैंने क्या किया है, ब्राउज़र की प्रॉपर्टीज़ को सेट किया है। ओके फ्रेंड, तो मैंने मेथड यूज़ किया है सिस्टम डॉट सेट प्रॉपर्टी, और यहाँ पे मैंने web driver dot Chrome dot driver, मैंने क्रोम क्यों लिखा है, क्योंकि मैं क्रोम ब्राउज़र यूज़ कर रहा हूँ। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद मैंने अपने क्रोम ड्राइवर की जो एग्जीक्यूटेबल फाइल है, जिस भी फोल्डर में वो फाइल मेरी सेव है, मैंने उसका पाथ पास कर दिया है यहाँ पे। उसके बाद मैंने ड्राइवर एक इंस्टेंस वेरिएबल बनाया है webdriver इंटरफेस टाइप का। ठीक है, उसके बाद न्यू मेरा यहाँ पे कीवर्ड और क्रोम ड्राइवर अपनी एक क्लास है। एक्चुअली मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ फ्रेंड्स, क्रोम ब्राउज़र यूज़ कर रहा हूँ, इस वजह से मैंने क्रोम ड्राइवर क्लास यूज़ किया। अगर आप फायरफॉक्स यूज़ करें तो आप फायरफॉक्स ड्राइवर यहाँ पे इंक्लूड कर सकते हैं। जो भी ब्राउज़र आप यूज़ करें उसके अकॉर्डिंग आप क्लास को क्या कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद मैंने फ्रेंड्स लिखा है driver dot manage dot window dot maximise, ये मेरी ब्राउज़र विंडो को मैक्सिमाइज़ करेगा। उसके बाद मैंने इंक्लूड किया ड्राइवर डॉट गेट, और मैंने इसमें एक यूआरएल पास किया, अपने एप्लीकेशन का यूआरएल पास किया है। जिस भी एप्लीकेशन के वेब पेज में मैं अपनी फंक्शनलिटी को परफॉर्म करूँगा उसका यूआरएल मैंने आप यहाँ पे पास किया हुआ है। उसके बाद मैंने एक्शन क्लास को इंक्लूड किया हुआ है। अगर फ्रेंड्स आपको एक्शन क्लास के बारे में ज़्यादा आइडिया नहीं है तो मैंने प्रीवियस tutorial में कवर किया है फ्रॉम स्टार्टिंग टू एंड की एक्शन क्लास क्या होती है, क्या इसके ऑपरेशंस होते हैं, कौन-कौन से ऑपरेशन हम लोग परफॉर्म करते हैं, तो आप मेरे प्रीवियस, प्रीवियस, प्रीवियस tutorial में जाके आप देख सकते हैं। और मैं फ्रेंड्स आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, वहां से भी डायरेक्ट क्लिक करके tutorial पे आप जा सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने फ्रेंड्स एक्शन क्लास को इंक्लूड किया है, एक एक्ट नाम का वेरिएबल बनाया है, अपन बोल सकते हैं ऑब्जेक्ट बनाया है एक्शन क्लास का। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद मैंने यहाँ पे इंस्टेंस वेरिएबल पास कर दिया एक्शन क्लास के एज अ आर्गूमेंट में ड्राइवर। ओके, उसके बाद मैंने क्या किया है, मैं फ्रेंड्स मैंने जो भी अपन एलिमेंट को क्या करेंगे, hover करेंगे, उसका मैंने क्या किया, Xpath पास किया हुआ है। ओके फ्रेंड्स, तो Xpath मैंने पास किया driver dot find element, find element अपना एक मेथड है जिसके थ्रू हम लोग क्या करते हैं, जो भी वेब पे, वेब पेज के एलिमेंट है उसको एक्सेस करते हैं। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद y dot Xpath, Xpath में मैंने उसका Xpath पास कर दिया है। अगर आपको फ्रेंड्स Xpath के बारे में आइडिया नहीं है तो ये भी मैंने अपने प्रीवियस tutorial में कवर किया हो, तो वहाँ पे जाके आप इसको भी देख सकते हैं।
उसके बाद मैंने क्या किया है, एक जो भी मेरा एक्शन क्लास का वेरिएबल है वो मैंने यूज़ किया हुआ है एंड एक मेथड यूज़ किया है मूव टू एलिमेंट। ये मेथड अपना क्या है, बाय डिफ़ॉल्ट जब आप एक्शन क्लास यूज़ करेंगे तो वहाँ पे बहुत सारे मेथड आते हैं फ्रेंड्स, ओके, सजेशंस आते हैं, तो उसी में से अपना एक मेथड है move to element. Okay friends, जिससे क्या होगा, जो भी हमारा mouse hover ऑपरेशन होगा वो परफॉर्म होगा। उसके बाद इसमें मैंने आर्गूमेंट में जो भी अपना एलिमेंट है, वेब एलिमेंट टाइप का जो भी वेरिएबल है वो मैंने पास किया हुआ है एंड डॉट परफॉर्म मेथड, और मैं मैं यहाँ पे मैंने यहाँ पे क्या किया है, परफॉर्म मेथड को पास किया हुआ है। ये एक्शन क्लास का क्लास में ही अपना होता है परफॉर्म मेथड। एक्शन क्लास के साथ ही हम लोग क्या करते हैं फ्रेंड्स, इस परफॉर्म मेथड को यूज़ करते हैं। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद मैंने बाय डिफ़ॉल्ट वेट लगाया पाँच सेकंड का, देन मैंने driver dot quit method use किया है। क्विट मेथड अपन क्या करते हैं, ब्राउज़र जो भी विंडोज़ को क्लोज़ करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। ओके फ्रेंड्स, ये भी मैंने यहाँ पे हम लोग क्लोज़ भी यूज़ कर सकते हैं। तो एक्चुअली फ्रेंड्स मैंने ये दोनों में डिफरेंस बताया हुआ है एक tutorial में कि क्विट में क्या डिफरेंस है एंड क्लोज़ में क्या डिफरेंस है, तो आप मेरा उस tutorial में जाके देख सकते हैं, आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। ओके फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स चलिए मैं इसको सेव करता हूँ और अपन देखते हैं राइट क्लिक करके रन एस java स्क्रिप्ट, देखते हैं अपना ऑपरेशन परफॉर्म हुआ, हुआ या नहीं। तो सबसे पहले मेरा क्या होगा, ब्राउज़र लॉन्च होगा। ओके फ्रेंड्स, तो ब्राउज़र मेरा लॉन्च हो चुका है, देखिए मैसेज आ गया है Chrome driver was started successfully. Then maximise होगी मेरी विंडो, देन ये क्या करेगा, हमारे एप्लीकेशन जो भी अपने यूआरएल पास का उस पर नेविगेट करेगा। देन मैंने क्या किया, इसका यूआरएल पास किया। अब आप ये देखते रहना, देखो इसने क्या किया, अभी खुद ही क्या हुआ, ये अपना hover हुआ माउस। देन पाँच सेकंड का उसने वेट करेगा, वेट करने के बाद क्या हो जाएगा, क्लोज हो जाएगा। आप व्हाट्सएप वाले इस पर बटन पर देखते रहिए फ्रेंड्स, तो इसी को मैंने, इसी का Xpath मैंने पास किया। अगर आप फेसबुक वाले का पास करते तो वो फेसबुक वाले के hover करता। ओके फ्रेंड्स, तो ये थोड़ा वेट करेगा क्योंकि साइट लोड होने में अपना टाइम लगेगा फ्रेंड्स, तो अपन वेट कर लेते हैं थोड़ी देर। एंड जैसे ये hover करेगा उसके बाद क्या होगा, ये पाँच सेकंड का वेट लेगा क्योंकि अपन ने वेट लगाया हुआ है। देन अपना जो ब्राउज़र है वो ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, क्लोज हो जाएगा। तो अभी अपनी एप्लीकेशन लोड होने में थोड़ा टाइम लग रहा है। देन ये क्या करेगा, जैसे hover करेगा देन क्लोज कर देगा अपना ब्राउज़र को। तो ये व्हाट्सएप वाले बटन को क्या करेगा फ्रेंड्स, hover करेगा। अपना ऑटोमेटिक कर्सर क्या जाएगा, व्हाट्सएप वाले बटन पे क्या होगा, पॉइंट करेगा, देन hover होगा व्हाट्सएप वाला बटन, देन ये क्लोज हो जाएगा। तो अपन थोड़ा वेट कर लेते हैं, ठीक है। ओके फ्रेंड, देखो उसने व्हाट्सएप वाले बटन को क्या किया, hover किया हुआ है, डार्क हो गया है, ठीक है। पाँच सेकंड का वेट किया उसने, देन इसने क्लोज कर दिया। ओके फ्रेंड्स, तो इस तरीके से हम लोग क्या करते हैं, mouse hover फंक्शनैलिटी को हम लोग फ्रेंड्स क्या करते हैं, परफॉर्म करते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स इस वीडियो में अभी के लिए इतना ही। तब तक आप मेरे चैनल को SCRIBE करिएगा फ्रेंड्स। मेरा चैनल है TeCh_WorLD नाम से, तो मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ TeCh_WorLD। तो ज़्यादा से ज़्यादा आप मेरे चैनल को SCRIBE करो, शेयर करो और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो फ्रेंड्स। ओके एंड फ्रेंड्स, मेरे जो सारे tutorial हैं वो मेरे प्रॉपर हिंदी में हैं, ठीक है, को, कोई भी इंग्लिश में नहीं है। तो मैंने एंड टू एंड सारे जो tutorial हैं selenium के जो बेसिक tutorial हैं वो मैंने क्या किए हुए हैं, सारी को टॉपिक कवर किए हुए हैं। तो मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। तो देखो ये मेरा चैनल है फ्रेंड्स, तो इसमें मैंने बेसिक जितने भी अपने जो भी ऑपरेशंस होते हैं selenium में, तो मैंने जैसे install Chrome driver, what is Selenium web driver, basic locators, how to find links, automate drop down, तो जितने भी अपने बेसिक टॉपिक हैं मैंने सारे कवर किए हुए हैं, ठीक है। ओके एंड फ्रेंड्स इसमें मेरे दो तीन टॉपिक और बचे हुए हैं, उसके बाद मेरी ये प्लेलिस्ट क्या हो आप एंड टू एंड एक्सेस कर सकते हैं और वैसे भी आप कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स और सारे tutorial मेरे फ्रेंड्स ये सारे क्या हैं, हिंदी में हैं। ओके फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अपन नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, good bye.